प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को खुश रहने और हंसने की सलाह दी जाती है। आपको बता दूं दोस्तों कि प्रेगनेंसी में खुश रहने से मां और बच्चा दोनों ही स्वस्थ रहते हैं और शिशु के विकास में भी इससे काफी ज्यादा मदद मिलती है। अगर आप भी प्रेग्नेंट हैं तो दिल खोलकर हंसना शुरू कर दीजिए। दोस्तों, हंसना किसी दवा से कम नहीं होता है, इससे मूड भी अच्छा रहता है। प्रेगनेंसी में दोस्तों हंसने से स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। प्रेग्नेंट महिलाएं अक्सर प्रेगनेंसी के दौरान तनाव से ग्रसित हो जाती है। प्रेग्नेंट महिलाओं के तनाव लेने का असर डायरेक्ट गर्भ में शिशु पर पड़ता है, इसलिए महिलाओं को इस दौरान खुश रहने की और खूब हंसने की सलाह दी जाती है ताकि माँ और बच्चा दोनों स्वस्थ रहें। हंसने से न केवल आपको खुशी मिलती है बल्कि इससे गर्भस्थ शिशु के विकास में काफी ज्यादा मदद मिलती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी हार्मोन्स के कारण कई बार प्रेग्नेंट महिलाओं को अचानक दुख और डिप्रेशन महसूस हो सकता है। तो प्रेगनेंसी में दवाइयों का सेवन कम से कम करना चाहिए। डिप्रेशन इत्यादि की दवाई आप तभी लें जब आप बहुत अधिक इस रोग से ग्रसित हो जाएं। तो ऐसे में अब क्या किया जाए, बिना दवाई के आप अपना डिप्रेशन कैसे कम करेंगी? तो इसके लिए सबसे बढ़िया और सबसे बेहतर चीज है कि आप कॉमेडी और मजाकिया शोज देखना, मूवी देखना, चुटकुले सुनना इत्यादि कर सकती हैं। इनको सुन के आप हंस सकती हैं, इससे मूड भी ठीक रहता है और धीरे धीरे आपके डिप्रेशन जैसे जो लक्षण होते हैं उनमें कमी आने लगती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले अल्ट्रासाउंड के दौरान जब भी आप जा रही हो तो जरा हंस कर देखिए। इस दौरान जब आप हंसती है तो आपका शिशु गर्भ में कैसी प्रक्रिया देता है। जब माँ प्रेगनेंसी में खुश और उत्साह से भरपूर होती है, परिपूर्ण होती है, तो बच्चा गर्भ में ज्यादा एक्टिव होता है और उसका विकास भी बेहतर होता रहता है। दोस्तों, कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान प्रीमैच्योर लेबर का खतरा भी मंडरा रहा रहता है। ऐसे में कई कारक होते हैं जो प्रीमैच्योर डिलीवरी के कारण बनते हैं और जब माँ की इम्यूनिटी कमजोर हो तो इसका खतरा और भी ज्यादा बढ़ जाता है। इम्यूनिटी कमजोर होने पर वायरस, बैक्टीरिया आदि आसानी से प्रभावित करते हैं, तो इसका बुरा असर माँ और डायरेक्ट बच्चे पर पड़ता है। तो ऐसे में दिल खोलकर हंसने से क्या होता है कि आपकी इम्यूनिटी भी कहीं ना कहीं स्ट्रांग होने लगती है। हर पेरेंट्स की ख्वाहिश होती है कि उनका बच्चा इंटेलिजेंट हो। तो अगर आप चाहती हैं कि गर्भ में ही शिशु के मस्तिष्क का विकास अच्छा हो, उसकी ग्रोथ अच्छी हो, स्वस्थ हो, तो ऐसे में माँ को हंसना बेहद ज्यादा जरूरी होता है। डाइट के अलावा माँ अगर खुश रहती है तो शिशु का विकास, शिशु के मस्तिष्क का विकास बहुत अच्छा होता है। इससे गर्भस्थ शिशु के मूवमेंट पर तो असर पड़ता ही है, साथ ही दिमाग की कोशिकाओं का भी अच्छा विकास होता है। दोस्तों, इस दौरान हंसने से एक और महत्वपूर्ण फायदा ये होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान जो शुरुआती समस्याएं रहती हैं या फिर प्रेगनेंसी में जो भी समस्याएं गर्भवती महिलाओं को लगातार बनी रहती हैं, तो हंसने से आपका ध्यान इस ओर से हट जाता है और शरीर में कुछ ऐसे केमिकल रिलीज होते हैं जो नेचुरल पेन किलर यानी कि दर्द निवारक का काम करते हैं।
सपोज आपको मॉर्निंग सिकनेस की दिक्कत है, कमर में दर्द रहता है, पैरों में ऐंठन रहती है, सूजन रहती है, पेट या पेड़ू में दर्द रहता है, सिर में दर्द रहता है, तो ऐसे में हंसने से आपको काफी ज्यादा रिलैक्स मिलता है और ये एक पेन किलर का काम करता है। इसके अलावा दोस्तों कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बन जाती है, जो कि काफी ज्यादा खतरनाक होता है और इससे प्री एक्लेम्पसिया जैसी कई बीमारियों का खतरा भी मंडरा रहा होता है। ऐसे में कई बार प्रीमेच्योर डिलीवरी की नौबत आ जाती है या फिर कई बार स्थिति बिगड़ने पर नॉर्मल डिलीवरी होते होते सिजेरियन की सिजेरियन करवाना पड़ जाता है। तो अगर आप खुश रहेंगे, हंसेंगे, हंसने से क्या होगा कि आपका तनाव कम होगा। तनाव कम होने से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और आपका शरीर स्वस्थ रहता है। और अंत में दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया कि हंसने से प्रेग्नेंट महिलाओं की इम्यूनिटी भी बढ़ती है। तो हंसने से शरीर में तनाव कम होता है, जिससे इम्यून सिस्टम को स्वस्थ रखने वाले हार्मोन्स और केमिकल एक्टिव हो जाते हैं। तो इस तरह आप किसी सप्लीमेंट या दवा के बिना ही हंसकर प्रेगनेंसी में स्वस्थ और बीमारियों से दूर रह सकती हैं। तो देखा दोस्तों, प्रेगनेंसी में हंसने से कितने सारे फायदे महिला को और गर्भस्थ शिशु को मिलते हैं। तो अपनी प्रेगनेंसी में हंसना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे कि आपका तनाव कम से कम रहे और आपको कोई भी दिक्कतें ना हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिए चैनल को ऐसी ही प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोस के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।